हेलो गाइज, वेलकम तू शेट प्लस मैं आपका संकल्प सर्व, फिजिक्स मेंटॉर और मैनेजिंग डिरेक्टर शेट हाइब्रिड अकाडमी एंड शेट कोचिंग आप सभी को कल की नीट इग्जामनेशन के लिए बहुत-बहुत शुब कामना आए देता हूं सिर्फ अप लक्ष में कुछ लाइने हैं आपके लिए, पिल्कुल पॉजिटिव रहेंगे हम, कुछ लाइने हैं, जो खुद लिखी है मैंने, ठीक है, तो पेश है आपके सामने, आ गई वो घड़ी है, जिसका तुम्हें और हमें, बेसबरी से इंतजार था, जिसे पार कर लिया है न तो अब बिल्कुल γबराने का नहीं, टेंशन लेने का नहीं, अपना मैकसिममम और बेस देना है कल तुमें, किसी चीज़ के बारे में नहीं सोचना है, पिपर के बात लोग क्या वुचहेंगे, पिपर एग्जार्मनेशन हॉल से पहले nirvous नहीं होना है, बिल्कुल भी परिशान नहीं होना है अपना बेस देके गाना है अपना मैक्सिमम देना है इर्डिस्पेक्टिव ओफ इचेंट एवरीटिंग गाइस ठीक है और चाहरा टाइम बेस्ट करते हुए नहीं ज्यादा क्लास मुमेंट पे टिप्स ना देके बस इतना बोलूंगा कि दो बाते बत सब्सक्राइब करना है और अपना मैक्सिमम करना है कि हर कोशन को ऑनेस्टी से अटेम्ट करना है हर कोशन के साथ इंसाफी करनी है इंसाफी का मतलब क्या इंसाफी का मतलब बस इतना सा है कि जब आपके सामने बहुत सारी कोशन होते हैं और ऐसे करते आपको ही समझ में आता है बहुत सारे कोशन शूड़े जिससे आपके बहुत सारे नंबर्स कम हो जाते हैं तो मैं यह बोलूँगा कि वैसे कोशन सापने अगर एक ट्राइम में नहीं आ रहे है तो प्लीज एक और उसकी बारे में एक मिनिट वारु उड़ो और अगर कि वह सवाल होगा नीट का पेपर बहुत तफ नहीं होता है अशा करूँगा आप सब बहुत अच्छा करोगे बंस अगें प्रॉम माइं साइड एड स्वेल एस प्रॉम कम्प्लीट शेयर प्रेटरिनिटी आवट लाइक तो विश्यू और नीट एक्जामिनेशन होड के आ